नमस्कार बच्चों आज के शुब अवसर मातरी दिवस पे राधर लेसन ए 11 वाई प्रस्तुत करते हैं ममी नोस बेस्ट जिसका अनुवाद है ममी सबसे अच्छा जानती है यह कहानी आपके लिए रिशी गुपता और रेखा गुपता द्वारा पढ़ी गई है आशा करते है आपको यह सुनने में बहुत मज़ा आएगा टॉमी को घास के मैदान में पकडम पकड़ाई और छुपन छुपाई खेलने में बड़ा मज़ा आता था अपने दोस्तों के साथ खेलने का मज़ा ही कुछ और था पर वहाँ पे बहुत सारी जाडियां और काटे भी थे जैसे ही एक काटा उसके पंजे में चुप गया टॉमी तो वहीं रहे के अपने दोस्तों के साथ और खेलना चाता था पर उसके पंजे में काफी दर्द होने लग गया था चलो टॉमी तुम्हें अपने पंजे को अराम देना होगा उसकी ममी ने कहा पर मैं और खेलना चाहता हूँ, टॉमी बोला कुछ ही देर में उसके पंजे में और भी दर्द होने लग गया टॉमी ने रोना शुरू कर दिया टॉमी बहुत उदास हो गया उसके दोस्त इतनी मस्ती कर रहे थे, छुपन छुपाई खेल रहे थे वो भी उनके साथ खेलना चाहता था थोड़ा अराम कर लो, सब ठीक हो जाएगा उसकी ममी ने कहा और उसको गले लगा लिया जब टॉमी उस रात को सोया, वो उदास था कि आज वो सारी मस्ती नहीं कर पाया उदास मत हो, उसकी ममी ने कहा अगर आराम करोगे तो ठीक हो जाओगे टॉमी जल्द ही सो गया जैसा सोचा था, अगले दिन टॉमी उठा और उसका पंजा ठीक हो गया धन्यवाद ममी, टॉमी बोला आपने बिल्कुल सही कहा था टॉमी भाग के गया अपने दोस्तों के साथ खेलने और वो खुश था कि उसने अपनी ममी की बात सुनी मात्री दिवस 2021 की आपको फिर से धेर सारी शुबकाम नाए और हिंदी एवम अंग्रेजी कहानियों के लिए रादर लिसन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने दोस्तों के साथ बाटें